Beginners को फ़र्स्ट गियर में कार को पिकअप कराते समय क्लच कंट्रोल करने में परेशानी होती है। चलिए इसे सॉल्व करते हैं। इसे दो स्टेप में समझना पड़ेगा। स्टेप वन, फ़र्स्ट गियर डालकर क्लच को biting point तक रिलीज करना है। biting point उसे कहते हैं जब क्लच रिलीज करने पर कार स्टेशनरी पोजीशन से हल्का सा मूवमेंट करने की कोशिश करे, ठीक उसी समय क्लच को होल्ड करना है। स्टेप टू, अब biting point से आगे क्लच को बहुत धीरे धीरे रिलीज करना है। जैसे ही कार थोड़ा मूवमेंट में आ जाए फिर क्लच को जहाँ है वहीं पर होल्ड करना है। अगर ज़्यादा रिलीज करेंगे तो कार बंद हो जाएगी। फिर स्टॉप करने के लिए क्लच प्रेस करके ब्रेक दबाएं और प्रोसेस को रिपीट करें। इस method से प्रैक्टिस करने पर कार कभी बंद नहीं होगी और क्लच कंट्रोल में आप एक्सपर्टीज हासिल कर लेंगे। Do like and subscribe. Thank you.